प्रीवियस चैप्टर देख रहा था मैं फ़िलहाल इस के देख सकते इस चैप्टर की शुरुआत रोहा कहता है, क्या तुम्हें ये माइंड के अंदर मिला? तो तुमने काफ़ी बढ़िया काम किया है। और वो लुका कहती है, नहीं नहीं, ये इतना भी अच्छा नहीं था। आपका अगर ये कोई भी मदद में आ गया तो ये काफ़ी अच्छी बात है। लुका नाइट एंगल की बातें याद कर रही है और सोच रही है, ये तो मेरे लिए समझना बिल्कुल भी नामुमकिन है। आखिर एक प्रिंस और विच कैसे एक साथ रह सकते हैं? ये तो पूरी तरह से इम्पॉसिबल है। ऐसा करना नहीं चाहिए। तुम्हारे दिल के अंदर जो भी फीलिंग्स है उसे छुपा के रखना चाहिए और किसी को भी पता ना लगने देना चाहिए। रोहा कहते हैं, मैं इस और को मिस्टर स्टील को दे दूंगा, वो आइडेंटिफाई कर देंगे और तुम जाके बैकयार्ड में जाओ और जाके अपना स्किल प्रैक्टिस करो। अगर तुम्हें कुछ समझ में नहीं आया तो आना से पूछ लेना। लुका सोच रही है हाइनेस को लगता है कुछ भी पता नहीं है। तो वहाँ कहते हैं, लुका मैं तुम्हें कुछ कहना चाहता हूँ। तो लुका कहते हाँ कहिए। तो रोहा कहता है कि तुम्हारा जो पॉइंट था सिक्सटी एट पॉइंट था और तुम्हारा रैंक नाइन था, तुम्हारा का, तुमने काफ़ी अच्छी तरह से पढ़ाई किया और मैं चाहता हूँ तुम और भी अच्छी तरह से इस तरह से पढ़ाई करो और मैं उम्मीद करता हूँ अगली बार जो टेस्ट होगा तो अपनी छोटी बहन को भी लेके आना। तो वो लुका कहते हैं हाँ क्यों नहीं। रोहा सोच रहा है कि मैं माइंड के अंदर जो भी है मुझे लगा था काफ़ी आसानी के साथ मिल जाए, पर लगता है काफ़ी बड़ा गैप है मैकेनिकल चीज़ें और इंजीनियर और जूलॉजी में। जो भी चीज़ें अच्छा होगा कि मैं चीफ अल्केमिस्ट के बाद से ये सब छोड़ दूँ, वो अच्छी तरह से वेरीफाई कर पाए इस मटेरियल के बारे में। तभी कोई आता है और कहता है और हाइनेस हमारे पास एक सीक्रेट लेटर आया है कैपिटल से। रोहा पूछता है इसमें किसका साइन है? तो वो कहता है ना इसमें कोई भी साइन नहीं है। और जब लेटर पढ़ता है वो कहता है अरे ये तो लिखा है कि हज़ार से भी ज़्यादा सोल्जर्स आ रहे हैं कैपिटल से वेस्ट के तरफ। सीन शिफ्ट होता है, हमें थिएटर का तरफ सीन दिखाया जाता है। एरिन पूछती है मेरे से कि मैंने इस बार सच में काफ़ी अच्छे तरह से किया ना। मैं कहती है फिर भी तुम्हें और भी आगे तक जाना है। तो उसके पास और एक छोटी सी लड़की थी और कहती अब मेरे बारे में क्या, मैं मैं मैंने कैसे किया? मैं कहती है तुम्हें काफ़ी कुछ सीखना है ना, एक्सपीरियंस ना इमोशनल ना लाइन, तुम्हारा कुछ भी सही नहीं था। तभी कोई आ जाती है, आके कहती है आखिर यहाँ पर है क्या? ये कुछ गांव के गवार लोग जिन्हें एक्टिंग के नाम में कुछ भी नहीं आते, आखिर ये अपने आप को एक्टर कैसे कहते हैं? एरिन कहती है आखिर तुमने क्या कहा? देखो जरा इन दो एक्टरों का आखिर इन्हें पता नहीं है इनका प्लेस क्या है, इनका जगह क्या है। तुम्हें तो इस सिटी के अंदर आना भी नहीं चाहिए, जिनको बात करना भी ढंग से नहीं आता और थर्ड रेस परफॉर्मेंस करते पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं। आखिर ये विच डायरी है क्या? लगता है किसी गली का कुत्ता के बीमारी का कहानी है। और इनका जिस तरह का परफॉर्मेंस हो रहा है, वीक का इनकम काफ़ी कम हो रहा है, इस वजह से जो भी ड्रामा हो रहा है काफ़ी सारे नोवेल नहीं आ रहे। इसके बारे में वो और भी काफ़ी सारे बातें इनको सुनाती है। मैं बेलाडिन के बारे में सोच रही है कि वो सेम क्रू से नहीं है और वो काफ़ी फेमस भी है और थिएटर ने इसे एक नया स्टार बना दिया है वेस्ट का।
और मुझे दिखाकर एरिन और बाकी सबको काफ़ी कुछ कह रही है। क्या लगता है वो जो चाहे वो कह देगी? वो कहती है हमारा कमाई काफ़ी कम हो रहा है, थिएटर ऐसा चलता रहा तो हमारा टिकट किस तरह से बिकेगा, तुम इस तरह से कैसे काम कर सकती हो। मैं उसके पास आती है और कहती कि ये तो बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट है, ये किस तरह का गेम नहीं है, तो अगर कुछ बोलने से पहले अपना जुबान को थोड़ा लगाम दो। वो लड़की कहती क्या बकवास बात कर रही हो? तो मैं कहती क्या तुम्हारा स्किल तो काफ़ी घटिया है, तुम्हारी वजह से ये इनकम काफ़ी कम हो रहा है और तुम हमें कह रहे हो हम जब रॉयल कैपिटल में करते हैं परफॉर्मेंस तो काफ़ी सारे नोबल्स आते हैं, वो भी बिना कंप्लेन के देख के जाते हैं। यहाँ पर तो प्ले देखने के लिए काफ़ी सारे सिविलियंस आते हैं, आम आदमी, तो इसी वजह से जितने भी नोबल है वो नहीं आते हैं। और आखिर में तुमने क्या किया, विच डायरी बेकार और घटिया, आखिर इसे किसने लिखा है तुम्हें पता है? इसने खुद हाइनेस ने लिखा है। तुम्हारा मतलब हाइनेस गधा है, इडियट है, उन्हें कुछ नहीं आता है। तुम्हें पता भी है रॉयल फैमिली के खिलाफ तुम कह रही हो, आखिर तुम्हारा मुंह में तुम्हारा जुबान रहेगा तो तुम्हारा जुबान काट के फेंक दिया जाएगा, तो आखिर वो तुम्हारे लिए कैसा रहेगा। इतने बातें सुन के आई से काफ़ी गुस्सा आ जाता है और कहता है बस बस हो गया, तुम तुम्हें आना नहीं चाहिए था स्लीपिंग टाउन से यहाँ पर। वो कहती है तुझे क्या लगता है मुझे पता नहीं होगा आखिर तू क्यों गई थी स्लीपिंग टाउन, तू एरिन से मिलने के लिए नहीं गई थी, तू गई थी। वो कुछ कह पाती उससे पहले वो एक थप्पड़ लगती है उसके गाल में, मैं एक थप्पड़ लगा देती है। मैं मारने के बाद सोच रही है लगता है मैंने कुछ ज़्यादा ही कर लिया और इसी वजह से मुझे काफ़ी दिक्कत भी आएगी। उनमें से एक कहता है मिस में आप ज़रा सोचिए आपने यहाँ पर क्या कर दिया। दूसरा कहते हैं आप ये भी सोचिए एक्टर का फेस उसके लिए क्या होता है, आप उन्हें माफ़ी मांगिए आपने जो भी किया है इसके लिए। मैं सोचे हाँ मैंने कुछ ज़्यादा कर लिया, पर मुझे ये यकीन है कि मुझे माफ़ी मांगने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। मैं नाइट की बातें याद करती है कि नाइट ने कहा था कि मर्द काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते पर उनका भी वीक पॉइंट होता है। ये दो पॉइंट उसके साथ मेन पॉइंट उसे भी मत भूलना, वो सबसे मेन होता है। ये मुमकिन है मैं भी ताकतवर इंसान को हरा सकता हूँ। तभी नाइट की एंट्री होती है, आके कहते क्या मैंने सुना था यहाँ पर कोई हाइनेस का बेइज्जती कर रहा है और कुछ साजिश कर रहे हैं हाइनेस के ग्रुप के खिलाफ। हाइनेस के नाम से मैं ऑर्डर दे रहा हूँ, यहाँ पर जो भी कुछ हो रहा है इसे बंद करो। सिंसियर होता है हमें इन दोनों की तरफ दिखाया जाता है। मैं कहती है तुम्हारी वजह से हमको काफ़ी मदद मिल गई। नाइट कहता तो तुम यहीं पे रहती हो, ये प्लेस तो काफ़ी शांत और प्लेन भी है। मैं कहती हाँ ये प्लेस ऐसा ही है और मेरे माँ तो मर चुकी है, वो भी काफ़ी समय हो चुका होगा और मेरे पिताजी ने एक काम ढूंढा वो भी थिएटर में, क्योंकि ये काम काफ़ी आसान था, फिर भी वो काफ़ी लेट में आता है। तो ये सुन के नाइट कहता सॉरी मुझे ये पूछने के लिए। वो कहती मैं कहती नहीं नहीं ये इतना भी बुरा भी नहीं है, पर मैं ये जानना चाहूँगा आखिर तुम यहाँ पर कैसे आ गए। तो नाइट कहता है मैंने सुना था प्ले हो रहा है और तुम तुम भी उस प्ले के अंदर हो, तो मैं आ गया था देखने के लिए, पर जब मैं आया तो प्ले ख़त्म होने वाला था, देख के तो मुझे मज़ा आ गया।
मैं कहते हैं, लगता है तुम पहले से ही बाहर थे। नाइट कहते नहीं नहीं, मैं छुप छुप के कुछ भी नहीं सुना था, ये तो एक्सीडेंट था। मैं कहती मैं तुम्हें ब्लेम नहीं कर रही हूँ, आखिर तुम इस तरह से क्यों देख रही हो और इतने सारे लोगों को क्यों लेके आया था, सचमुच ये कोई ऑर्डर था क्या? नाइट कहते ना, बिल्कुल भी नहीं, तिमोथी अपने लोगों यहाँ पर भेज रहे हो इस वेस्टर्न रीजन में, तो हाइनेस अपना आर्मी लेके यहाँ पर आ रहे हैं और मैं काफ़ी जल्दी ही आ गया था यहाँ पर। मैं कहती है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, तो मुझे पहले बता देना चाहिए था इसके बारे में। नाइट कहती ये कोई सीक्रेट बात नहीं है और ये मुझे भी पता नहीं आखिर मैं क्या करूँ और क्या ना करूँ। मैं उसके हाथ से उसे ग्लास नहीं लेती और कहती है तुम इस तरह से नहीं पी सकते, तुम तो ड्यूटी में हो। सारे काम खत्म होने पर मुझे इनवाइट करना डिनर में। सच बात तो ये है बॉर्डर टाउन को वाइन इससे भी अच्छा है और मुझे भी कोई भी दिक्कत नहीं है। दो दिन के बाद जितने भी रिप्रेजेंटेटिव है पांच बड़े फैमिली के, उनके जितने भी जासूस है सारे इंटेलिजेंस, उन्होंने मैसेज भेजा है तिमोथी आर्मी के बारे में कि वो आ रहे हैं स्ट्रॉन्ग होल्ड की तरफ। क्या तुम लोगों को पता है वो कितने सारे हैं और किस तरफ से आ रहे हैं? वो तो मुझे पता है, वो मेरे लिए ही आ रहे हैं और मुझे पता है तिमोथी का स्ट्रैटेजी क्या है। वो सिविलियंस को, आम आदमी को पकड़ेगा और उन्हें पील देगा और उससे हमारे ऊपर अटैक करेगा। ये कहते हैं हाइनेस आप किस पिल के बारे में कह रहे थे? रोहा कहते हैं वो एक रेड इविल पिल है जो आम आदमी खाते ही एक सोल्जर से भी ज़्यादा ताकतवर बन जाएगा। तिमोथी का ये प्लान है, वो स्ट्रैटेजी है कि ईस्टर्न रीजन को बार बार अटैक करके हमारा ताकत को और भी कमज़ोर करना चाहता है और उसके सामने जो भी यूजलेस है उसका जो टारगेट है उसे वो पूरी तरह से ख़त्म करना भी चाहता है। मैं तुम्हें ऑर्डर देता हूँ वेस्टर्न रीजन का बॉर्डर को तुम गार्ड करो और तुम्हारे फैमिली मेम्बर में जितने भी स्ट्रॉन्ग वॉरियर हैं उनको लेके आओ। कहता है पर हमने जो फूड और सामान स्टोर किए थे, जो भी आएगा सबको गिना जाएगा और मैं चाहता हूँ तीन दिन के अंदर जितने भी लोग हैं उन्हें स्ट्रॉन्ग होल्ड में लेके आओ और जब मैं तिमोथी का आर्मी को ख़त्म कर दूंगा तो मैं सबको भी भेज दूंगा। सब लोग कहते हैं हम समझ गए योर हाइनेस। रोहा कहते हो पहले की तरह रेड रिवर वाटर से आएंगे अटैक करने के लिए वेस्टर्न रीजन में, पर हम लोग जाएंगे विलियम टाउन से। ये रूट तो काफ़ी बेकार है, हमारे लिए काफ़ी सारे मुसीबत खड़ा कर रहा है। जब ये रेड वाटर वाटर में जब दुश्मन आ जाएंगे तो हमें डिफेंड करने के लिए काफ़ी मुश्किल हो जाएगा लॉन्ग स्ट्रॉन्ग होल्ड में। जितने भी मेन मेन पॉइंट है वहाँ पर कब्जा कर लेंगे और इस पॉइंट में इस पॉइंट में अटैक करने के लिए सबसे ज़्यादा अच्छा होगा। जितने भी दुश्मन हैं उनके ऊपर अच्छी तरह से नज़र रखना, लाइटिंग और मैगी तुम दोनों। और रही बात एनिमी के ऊपर, इस बार हम सामने से अटैक करेंगे और मुझे सौ से भी ज़्यादा सोल्जर चाहिए होंगी जितने भी नोबल है उनके ऊपर नज़र रखने के लिए, क्योंकि मैं चा, नहीं चाहता बैटल के अंदर उनके वजह से मुझे भी और कुछ दिक्कत आए। हंटर और विच टीम तुम दोनों का काम है अटैक करना और तुम लिटिल टाउन में तुम मुझसे मिलना। स्टोन का सारे काम संभालने के बाद मैं तुम्हारी तरफ ही चल जाऊंगा। डैनियल कहती हाइनेस आप भी जाएंगे? रोहा कहते बिल्कुल, अगर मैं नहीं जाऊंगा जितने भी ऊंचे से आखिर उन सब का एबिलिटी अच्छी तरह से कौन यूज़ करेगा। सीन शूट हमें देखा जाता है शिप के अंदर हर कोई आ चुके हैं और रोहा कहता है कि मुझे पता है मैं आर्मी के कमांड देने के लिए इतना अच्छा नहीं है, फिर भी मैं बंकर में रश करना और टैंक को स्टॉम्पिंग करने में काफ़ी अच्छा हूँ। यहीं पे ये चैप्टर खत्म।